जिक्र करेंगे हाप एक Gain and Face Plot का. So Gain or Face के रिस्पेक्ट में आपका एक Plot Draw है. देखिए इदर Face है और इदर Gain है. This is Face, not Face Margin. This is Gain, not Gain, Margin. ठीक है? Face और Gain के एक Plot Draw है. और पूचा है कि Gain Margin is greater than 0, Face Margin greater than 0 and all these things. करें कैसे? अच्छा प्लोट को जब भी उद जो है वह जब भी मैनस one one इट डिगरी लाइन को क्रोस करता है वहां पर आपको ओमेगा पीशी निकलेगा पक्का इस नथिन बड ओमेगा पीशी ना यह जो पोईंट है यह ओमेगा पीशी होगा औरे ओमेगा इकुल टो 1 होता है, so linear form में तो 1 हो गया, लेकिन db में निकालना हो तो, इसको db में निकालना हो तो, you know very well db में निकालना होता है, तो 20 लोग 1 लिखना पड़ता है, this is nothing but 0, so 0 db line को जहां cross करें आपका plot, वहां पे आपकी omega gc निकलती है, आप मुझे बताओ, कौन बड़ा, omega gc बड़ा कि this is nothing but unstable system रहा, unstable system you have, so unstable system के लिए, gain margin, face margin दोनों क्या होते हैं, less than 0, face margin less than 0, where is the option, here is the option, this one is the correct answer, ठीक है, चलो आपको नहीं करना, आपको नहीं find out करना, omega gc, omega gc, कौन बड़ा है, क्या करना है, तो आप तो, आप तो फिर simple तरीके से जाओना, simple तरीके से जाना पड़ेगा, तो formula लगाने पड़ेगे, face margin is 180 plus angle of gh, h omega equal to omega gc, omega gc, where is omega gc, here is omega gc, omega gc पे आपका जो angle है, वो minus 180 degree से 270 के बीच में, एक कोई सा भी term ले लिए, let's take minus 200 degree, so यह हो जाएगा, 180 degree minus 200 degree, you are getting negative और positive, चलिए, pm जो है, वो negative हो गया, pm जो है, वो negative हुआ है, नहीं, yes or no, हो गया, अब gain margin की बात करते हैं, so gain margin is nothing but 20, यह, इसको लिख दूना, minus 20 log m, है ना, m निचे रहता है, उपर आया, तो plus हो गया, अच्छा, आब, आब आपको जाना है, omega gc, here is omega gc, omega gc पे जो magnitude है, वो db मे जो दिया हुआ है, और कितना है, चल, let's take 10 db, 20 से 0 हो गया, 10 db, db में दिया हुआ, इसकी value नहीं दिय हुई है, यह complete log m की value दिय हुई, है ना, so, इसकी value आपको दिय हुई है, 20 log m की value दिय हुई है, आपको, पूरी, क्योंकि db में दिया हुआ है, minus, suppose minus तो आल्रेट है, फेस मार्जिन पुछा है गेंग मार्जिन पुछा है गेंग मार्जिन पुछा है गेंग मार्जिन पुछा है गेंग मार्जिन पुछा है के वंग करते हैं तो कोस्ते लोग में चाहिए ये तो 1 by M है ना तो gain margin कहा निकालते हैं omega equal to omega PC पर निकालते हैं omega PC कहा है यहाँ है omega PC पर magnitude कितना है 0.25 है sir तो यह कितना हो गया 4 हो गया 4 is the gain margin कहा है option sir यहाँ है यहाँ है face margin विदो निकाल फिर click करेंगे चलिए face margin निकालते है face margin face margin कहा निकलता है सबसे पहले face margin का formula था 180 degree angle GH H omega equal to omega GC omega GC पर angle कितना है omega GC पर angle दिया हुए 30 degree तो यहाँ रख देना राजा 1 minus 30 degree not plus 30 ध्यान रखना so minus 30 degree it is 150 so your answer is तीर question आपके लिए लिए लिप दिया हूं और gate का इधी 10 देखोगे तो सबसे ज्यादा पुछा गया है face margin gain margin face cross-order frequency gain cross-order frequency ठीक है इस question वो पुछा गतना है कि what is the PM and GM what is the PM and GM चलिए GM दे निकालना हो आपको तो आपको omega PC चाहिए है ना यदि आपको PM निकालना है तो आपको omega GC चाहिए यह तो आपके दिमाग में आइडिया है omega GC क्या है where magnitude becomes 1 omega PC क्या है where face become minus 180 degree चलिए ना करते हैं इस चीज़ को हम चलिए देखें आपके पास जो तरीका है जो आप करते हैं आप बदा मुझे जब भी माइनस 180 degree लाइन को यह ती रिच कर जाएगा आपका आपका जो ग्राफ है तो उस टाइम पर इमेजनरी पार्ट उसको क्या हो जाएगा इमेजनरी पार्ट क्या हो जाएगा जीरो तो जब भी omega PC निकालते हो उसका अब मैंने आपको बताया कि मैंने आपको यह बताया कि omega PC निकालना है तो आपको इसको फेस निकालना पड़ेगा इस फेस को एकवेट करना पड़ेगा माइनस 180 बहुत लेंदे हो जाएगा shortcut क्या है इमेजनरी पार्ट को जीरो के एकवेट करना है ठीक है चलिए इसका multiply कर लेता हूँ मैं अंदर यह जो है ना इसका मैं नीचे multiply कर लेता हूँ आपके लिए तो आपको यह जो बनेगा चलिए इस भी शोट करना है तो आप पहले से ही value न होनेगा one divided by two s cube plus s square तो यह हो जाएगा three s square इन दोनों को जोड़ दिया प्लस s ठीक है अब हम j omega की value यहां रखते है अब हम j omega की इसकी जगे j omega यहां रख देते हैं ठीक है चलिए मैं रखता हूँ आपके लिए this is nothing but j omega 2 to the power 3 plus 3 यह हो जाएगा j omega square plus j omega ठीक है प्लस j omega यह मैं इसके जगे j omega put करती है चलो अब आप बताएंगे मुझको कि क्या होने वाला है यहां पर देखिए इसको यदि आप खोलेंगे तो आपके पास क्या आएगा two omega cube minus j आएगा है ना चलिए मैं समझ रहा हूँ कि आपको सबको पता आए ठीक है यह हो जाएगा three omega square only ठीक है और यह हो जाएगा j omega चलिए imaginary part यहां से conclude करिए imaginary part जो है इसका है two omega cube plus omega two omega cube plus omega यह imaginary part है और इसको कर देना है zero के बराबर आपका omega आपके हाथ में होगा ठीक है चलिए करते हैं minus two omega square is nothing but minus omega यह got cancelled यह गया omega is nothing but omega is यह कितना था cube था तो this is nothing but square omega जो आया one by root two आया omega equal to one by root two आया ठीक है so one by root two radian per second this is nothing but the radian per second ठीक है चलिए omega की value यह से कितने आसानी से आ गई यहरी यह से नहीं करते तो आपको ना नहीं यादा जाती ठीक है omega pc जो है वो है minus one by root two ठीक है one by root two आ गया omega face margin निकालना है आपको gain margin निकालना है तो आप gain margin एक omega gc उसको भी निकाल लेते हैं omega gc जहां पर magnitude हो जाता है one तो यह हो जाएगा magnitude omega यह हो जाएगा omega square plus one यह हो जाएगा four omega square plus one equal to one कर देना आपको यहां से omega gc आएगी अपकी ठीक है तो this is omega और इनका multiply कर यह आप so omega square plus one four omega square plus one दोनों को single root में डालतीजे और यह हो जाएगा one ठीक है दोनों तरों square करतीजे omega square omega square plus one four omega square plus one equal to one अब यहां पर होती है आपके लिए जबरदर्स कहानी उसको solve करने की omega gc को निकालने की ठीक है तो इस equation को आपको पूरा solve करके omega gc को लेके आना पड़ेगा कि omega gc actually है कितना ठीक है तो चलो यहां से omega gc की value मैं आपको डारेक्ट बताने वाला हूं कि कितनी आने वाली है इस equation से यहां से इसको solve करने के बाद अभी हम देखते हैं कि मालो यह दि आपको phase margin निकालना आपको चलो मैं gain margin निकालता हूं gain margin इदे db में पूछा होता हूं तो इसका magnitude यह है ओमेगा PC आपको निकालना होता तो यह होता 1 by root 2 यह होता 1 by 2 plus 1 under root यह होता 4 into 3 3 हो जाता ठीक है so कुछ इस तरी से इसका magnitude आता root 2 को में उपर पहुचा सकता हूं यहां जो है this is nothing but 1.5 यहां कि 3 by 2 3 by 2 गोना 3 so this is nothing but your magnitude ठीक है so यहां से बाहर आता क्या आपका 2 by 3 is the answer 2 by root 2 उपर जाने बाला है root 2 root 2 become 2 and 3 3 become 3 so चलिए 2 by 3 तो आ गया आपके हाथ में ठीक है अच्छा इसकी में बात कर रहा था omega gc आपको calculate करना है तो एक लेंदी सा equation यहां बनने वाला है उसके बाद यह इसका कोई shortcut नहीं है इसका कोई shortcut नहीं है इसको आपको calculate करके लाना परेगा ठीक है और कोई shortcut method किसी के पास हो तो comment कर दीजे चलिए omega gc यहां कुछ निकाल के लिए क्या यह आप मैं नहीं कर रहा है आपके लिए face margin जो होगा that is 180 प्लस एंगल ओग जी जी ओमेगा 8 omega equal to omega gc जो omega gc आप लाओगे वह इसके angle form में रखना है इसका angle form क्या जाएगा इसका angle form इदी आप निकालोगे इसका angle form इदी निकालोगे तो वह जाएगा minus 90 degree minus 10 inverse omega minus 10 inverse 2 omega simple सा मैं नहीं यहां पर किया है तो आपको क्या आजाना है यहां पर omega gc and pc बहुत चलिए next question देखते हैं जिसमां आपके पर options दिये हैं इसने पुछा है face margin is इसने पुछा है आपसे face margin for this question is face margin face margin पुछा है तो face margin के लिए omega gc चाहिए omega gc चाहिए omega gc के लिए जो इसका magnitude है और magnitude क्या हो जाएगा omega square omega square plus 1 under root to the power 3 यह इसको आपको equate कर देना है 1 के चलिए मैंने कर दिया आपके पास आया omega square plus 1 under root equal to 1 आपके पास आया omega square plus 1 equal to 1 ठीक है आप क्या कर दिये इसको omega square plus 1 equal to 1 square कर दिये है ना so omega is nothing but 0 omega 0 पर यह magnitude 1 हो जाता है सो omega की value जो 0 आई उसको हम रखेंगे ते लिए इसकी value आपने 0 लेके आ गया है अब आपको चाहिए face margin, face margin के लिए you are looking for your gj omega at omega gc पर निकालेंगे so face इसका है निकालोगे तो वह हो जाएगा 3 times of 10 inverse omega omega कितना है राज़ा 0 है सो इसकी value कितने आ गई? 0 आ गई चलिए face margin उसने पूछा है so face margin is nothing but 180 degree plus angle of gh 8 omega equal to omega gc इसकी value क्या लेके आप 0 लेके आप so this is nothing but pi face margin for this question is pi so pi is your answer है ना इजी? चलिए next question देखते है next question आपको बोल रहा कि आपको दिया गया है कुछ what is the omega pc so omega pc yes omega pc कहा निकलती है जब आपका आपका जो phase है जो आपका phase है उसको equate करना है आपको minus 180 degree से बस यहीं पे आपकी omega pc क्या हो जाती है निकालनी है आपको ठीक है minus 180 degree से compare करके चलो सबसे पहले आपका magnitude जो है उसका angle ले ले लेता हूँ है e to the power minus term का suppose e to the power minus a s लिखा हुआ है तो इसका जो angle होता है that is nothing but यह radian में यहां पे जो इसका term है जे के साथ जो लिखा रहता है इसको आप लिख लिए a j omega a j का जो भी यहां पर multiplier है उसको यहां लिख दीजिए लेंगे into 180 degree by pi this is your angle this is your angle ओके और नीचे वाल angle हो गया minus 90 degree इसको equate कर अच्छा करना क्या है omega PC अच्छा omega मैं यहां भूल गया मैं आपको omega ठीक है क्योंकि s को expand करोगे तो यह हो जाएगा 0.1 j omega j के जो साथ में multiply में हो वो हाँ जाना है इसको आप equate करोगे minus 180 degree से यह वो हो जाएगा 18 omega by pi minus 90 degree सभी बन जाएगे so 90 को यह हो जाएगा 90 यह हो जाएगा 18 by pi multiply with omega so omega की value हो जाएगी pi और this is nothing but ah pi multiply with 90 divide by 18 am i right no no yes so this is nothing but this is 90 you are getting over here 90 pi divided by 18 this is nothing but your omega so you should get here 5Pi omega equal to 5Pi we do not have any option over here so आप जो यहाएगा 5Pi this is nothing but omega gc अब घबराने की जरुबत ने हैं आपका 5 pi यहां लिखा तो है pi by 0.2 so this will be 10 so this will be 5 pi so 5 pi is your 4 omega pc आसान है